नमस्ते, जय श्री राधे। एक नए विषय के साथ, एक नई जानकारी के साथ ज्योतिष जरा हटके में आपका बहुत स्वागत है। नाखूनों के विषय में आज हम जानकारी देंगे। नाखून केतु, नाखून मंगल, डायरेक्ट हमारे शरीर से कनेक्टेड है। हमारे सबसे एक्टिव अंग अंगुलियों से सीधा-सीधा इनका संबंध। लेकिन आजकल खास तौर पे महिलाओं और कन्याओं में नाखूनों पर बड़ा एक्सपेरिमेंट होता है। छोटी-छोटी बच्चियां हमारे कार्यालय में जब कई बार जन्मांग के विश्लेषण हेतु पदार्पित होती हैं तो इतना इतना सा नाखून, अब तो नकली नाखून भी आ गया है। मतलब अगर आपका बढ़ता नहीं है, आपको शेप नहीं देना आता है पार्लर में जा जा करके, तो आप नकली लगा सकते हैं। यही नहीं, कुछ भाई लोग भी कानी उंगली में और अंगूठे में नाखून बढ़ाए रहते हैं। आज इसी से संबंधित जानकारी देने जा रहे हैं आप लोगों के निमित्त, और ये जानकारी सामान्य नहीं है क्योंकि यह कार्यक्रम ही सामान्य कार्यक्रम नहीं है। नाखून रखने ना रखने के तथ्य पर मैं ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करूंगा, बर्बाद नहीं करूंगा, क्योंकि इस पर हमने कई कार्यक्रम किया है पहले भी। आज हम बताएंगे कि क्या नाखून काट कर कहीं भी फेंका जा सकता है? कतई नहीं, किसी कीमत पर नहीं। जब तक शरीर में नाखून है तब तक सजीव है, अर्थात उसके अंदर जान है। कटने के बाद, शरीर से अलग होने के बाद तब बेजान हुआ, तब उसके अंदर से जान निकल गई। अब आप इसे डस्टबिन में डाल देते हैं, मतलब कूड़े की जो बल्टी उल्टी होती है, कहीं पर भी फेंक देते हैं, कहीं, चलिए ठीक है, एक सामान्य रूप से कुछ नहीं होगा आपको, लेकिन अगर खुदा न खास्ता आपके जन्मांक में केतु की उपस्थिति और मंगल की उपस्थिति अच्छी नहीं है, केतु और मंगल बहुत अच्छे स्थान पर सिचुएटेड नहीं है, बैठे नहीं है, तो आप तैयार हो जाइएगा, ऐसा पटकनी देगा यह आदत कि आप कल्पना भी नहीं कर सकते, अंदर तक हिला देगा ये। क्या-क्या हो सकता है आप आजमा लीजिएगा, कम कहना अधिक समझना, समझ करके फिर कदम बढ़ाइएगा, बहुत सोच समझ करके कदम बढ़ाइएगा। मूल रूप से अगर आप नाखून काटते हैं, वैसे तो रोज रोज कोई नाखून काटता नहीं है, हफ्ते में, 10 दिन में, 20 दिन में ऐसे ही काटते हैं लोग, 20 दिन तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, मैं तो खैर साप्ताहिक ही काट लेता हूँ। साप्ताहिक ही काटना चाहिए, थोड़ा सा भी बड़ा हुआ अपना सप्ताह में एक दिन आप निर्धारित कर लीजिए। बुध शुक्र रवि खास तौर पर 3 दिन जो है नाखून काटा जा सकता है, और यही 3 दिन खास तौर पर बाल दाढ़ी के लिए भी होता है, खास तौर पर हिंदू शास्त्रों के अनुसार। लेकिन जो डेली करते हैं उनके लिए एक्सेप्शन है। नाखून काटने के बाद इसका क्या करना चाहिए, ये आज का हमारा खास विषय है। मित्रों, नाखून काटने के बाद इसे कहीं मट्टी में अगर आप दबाते हैं, कहीं मिट्टी में दबाने की कोशिश करते हैं, तो ये सबसे उपयुक्त स्थान है, सबसे उपयुक्त कर्म है। अन्यथा आपके जन्मांक का मंगल और केतु दोनों दूषित होंगे और आप पर नकारात्मक ऊर्जा का अटैक बढ़ने की संभावना बढ़ जाती है। अगर आपकी कुंडली में 6, 8, 12 के बीच में किसी भी तरह का प्रत्यक्ष या परोक्ष संबंध है और आप इधर-उधर नाखून काट करके फेंकते हैं या फेंकती हैं, तो आप सावधान हो जाइएगा। प्लैनेट्स आपको बख्शेंगे नहीं, प्लैनेट्स आप पर किसी न किसी रूप में अधिक कष्ट दे सकते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान कर सकते हैं। ये आपके लिए बहुत शुभ और सकारात्मक नहीं है। अब हम आपको बताते हैं कि आपको करना क्या चाहिए अगर ऐसा होता है। आप किसी बैल को, वैसे तो शहरों में मुश्किल है बैल मिलना, लेकिन जो पा जाए उन्हीं के लिए ये प्रयोग है, जो ना पाए वो राम नाम जपे।
किसी बैल को गुड़ और गेहूँ खिला दीजिएगा। अगर अब तक आप नाखून काट कर फेंक रहे थे और कुंडली में आपके मंगल और केतु दोनों पीड़ित हैं तो आपके जीवन में आने वाले समय में भोग ना हो। बैल को गुड़ और गेहूँ खिलाना इन दोनों ग्रहों को बैलेंस करने के लिए बहुत उपयुक्त होता है। बैल नहीं है तो राम जपिए, बस भगवान श्री राम का नाम लीजिए, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, राम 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 राम, बस ऐसे करते रहिएगा। बहुत आभार आप लोगों का। तीन जानकारियाँ, तीन शहर, सात आठ नौ दिसंबर इंदौर, चौदह पंद्रह सोलह दिसंबर चंडीगढ़ और छब सत्ताईस दिसंबर से दो जनवरी तक टांडा अंबेडकर नगर। इन शहरों में आप हमसे मिलने के लिए शहर का नाम लिख करके और भेज दीजिए। दिए गए तीन नंबर जो nine five six zero double four seven triple zero है, निन्यानवे दस उनतीस अठारह पचास, nine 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 zero two four zero double nine, किसी पर भी आप व्हाट्सअप करिए अपना नाम, शहर का नाम और कितनी कुंडली दिखानी है। छः दिसंबर तक आप हमसे गाज़ियाबाद में मिल सकते हैं। गाज़ियाबाद में मुलाकात करने के लिए नंबर आपके सामने चिर परिचित। थैंक यू सो मच प्यार बनाए रखने के लिए। नमस्कार।